Hello everyone, welcome to my YouTube channel. अगर आपने 15 या 20 दिन पहले न्यूज़ देखी होगी तो अभी करंटली जो हिमाचल के हेल्थ मिनिस्टर हैं उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी जिसमें उन्होंने कहा था कि बहुत जल्दी जो है वो 15-20 दिनों में हेल्थ सेक्टर में आपको हिमाचल में बड़ी भर्ती देखने को मिल सकती है। और अभी मतलब उसके लिए 15-20 दिन तो वैसे हो चुके हैं और नई भर्तियाँ हमें देखने को मिल सकती हैं अगर Himachal Pradesh public service commission Shimla की नई एडवर्टाइजमेंट आती है। और यहाँ पे रेगुलरली मैं आपको बताता रहता हूँ कि हेल्थ सेक्टर में कितनी ज़्यादा वैकेंसीज़ हैं और जब से जो है एनएचएम को हेल्थ सेक्टर का आधे से ज़्यादा काम दे दिया हुआ है तब से वैकेंसीज़ और ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। आपको पता है कि एनएचएम एग्ज़ाम करवा देता है, उसके बाद रिज़ल्ट का कोई अता पता रहता नहीं है और एनएचएम की वैकेंसीज़ भी रेगुलरली हमें देखने को नहीं मिलती है। इस तरह से क्या है कि जो फीमेल हेल्थ वर्कर की वैकेंसीज़ रहती थी वो भी काफ़ी कम हो चुकी हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें स्टाफ नर्स की तो अभी मैंने आपको आईजीएमसी में बताया था कि वहाँ पे 260 वैकेंसी हैं। तो यहाँ पे ये भी ठियोग में एक हॉस्पिटल है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि बहुत ज़्यादा वैकेंसीज़ हैं स्टाफ नर्स की और हिमाचल में हेल्थ डिपार्टमेंट में काफ़ी ज़रूरत है स्टाफ नर्स के इन पोस्टों को भरने की, क्योंकि एनएचएम के थ्रू जो भी पोस्टें फिल हो रही हैं उसमें मैक्सिमम जो ज्वाइनिंग होती है वो या तो सब सेंटर में होती है या कम्युनिटी हेल्थ सेंटर में होती है या प्राइमरी हेल्थ सेंटर में होती है। और रेगुलर जो पोस्टें फिल होती हैं तो वहाँ पे हॉस्पिटल में भी ज्वाइनिंग मिलती है। तो यहाँ पे अलग-अलग हॉस्पिटल के बारे में बताया गया कि किस हॉस्पिटल में इतने बेड हैं तो वहाँ पे इतनी नर्सेज होनी चाहिए। डॉक्टर की वैकेंसीज़ के बारे में भी यहाँ पे बताया गया, Radiographer की भी काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज़ हैं और ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट की वैकेंसीज़ भी लटकी हुई हैं, जो कि HPSSC Hamirpur को उनकी जो एडवर्टाइजमेंट उनकी उन पोस्टों को एडवर्टाइज़ किया गया था। तो यहाँ पे स्टाफ नर्स की वैकेंसीज़ भी हैं, फीमेल हेल्थ वर्कर की भी हैं। तो अब देखते हैं कि कितने जल्दी जो एनएचएम ने पहले एडवर्टाइजमेंट निकाली थी वो फिल होती हैं, उसके बाद रेगुलर पोस्टें हमें देखने को मिलती हैं। वैसे एक्सपेक्टेड है कि नेक्स्ट एडवर्टाइजमेंट में मैं जो है वो आपको पक्का वैकेंसी देखने को मिलेगी। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।